हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Technical animal lovers में। दोस्तों आज मैं short body flowerhorn fish को कवर करूंगा और इससे रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। जैसे इस फ़िश की ओरिजिन कहां से हुई है, इस फ़िश के लिए बेस्ट एक्वेरियम साइज़ कौन सी होनी चाहिए और इस फ़िश के कौन कौन से tank mates हो सकते हैं और जिस एक्वेरियम में यह मछली रहती है उस एक्वेरियम का टेम्परेचर और पीएच वैल्यू कितनी होनी चाहिए और इस फ़िश के लिए बेस्ट फूड कौन सा माना जाता है। ये सभी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले ओरिजिन की बात कर लेते हैं। तो 90s में मलेशियन द्वारा इसको ब्रीड करके बनाया गया था। दोस्तों ये मैन मेड ब्रीड है, ये नेचुरली नहीं पाई जाती। रेड ब्लड पैरेट और रेड डेविल पैरेट जैसी जो अदर सिकलेट फिशेस हैं, इनको आपस में ब्रीड करा के इस फिशेस को बनाया गया था। दोस्तों ये बेसिकली अभी टू टाइप्स की होती हैं, एक short body flowerhorn, एक लॉन्ग बॉडी flowerhorn. तो दोस्तों आज मैं short body flowerhorn को कवर करूँगा। दोस्तों अब बात करते हैं टैंक साइज़ की। तो flowerhorn fish की जो लंबाई है वो 2 से 3 इंच से ज़्यादा बड़ी नहीं होती, इसलिए आपको बड़े एक्वेरियम की रिक्वायरमेंट बिल्कुल नहीं है। आप 2 फीट के एक्वेरियम में इसको आराम से रख सकते हैं। हाँ दोस्तों, जब आप कम्युनिटी टैंक में रखते हैं तब आप 4 फीट तक एक्वेरियम रख सकते हैं। दोस्तों आप बात करते हैं tank mates की। तो दोस्तों आप सिसिल फैमिली से बिलोंग करने वाली सभी मछलियों को इनके साथ आप रख सकते हैं, क्योंकि इनकी जो लंबाई होती है वो ज़्यादा बढ़ती नहीं है, 2 से 3 इंच तक रहती है। हाँ दोस्तों, ये एग्रेसिव ज़रूर होती हैं, इसलिए आप ध्यान रखें कि आप हाइट प्लेस अपने एक्वेरियम में ज़रूर रखें। आप ड्रिफ्ट वुड, ये रॉक्स वगैरह इनका यूज़ करें, जिससे ये फाइट होने पर या किसी के ऊपर अटैक करती है तो दूसरी मछलियाँ छुप सके, या इस पर अटैक होता है तो ये खुद छुप सके। जैसे आप मेरे एक्वेरियम में देख रहे हैं, मैंने जगुआर फिश को रखा हुआ है, सेवरम फिश को रखा हुआ है, टेरर और टेक्सास सभी को रखा हुआ है, तो और इनके साथ ये ईजी रह रही है। हाँ जो दोस्तों, जब ये बड़े हो जाते हैं, आपके जो अदर फिशेस होती हैं जैसे जगुआर हो गए, टेक्सास टेरर, तो इनको आप अलग कर दें, क्योंकि इसकी साइज़ 2 से 3 इंच रहेगी, इससे ज़्यादा बढ़ेगी नहीं, तो ये अदर फिशेस फिर इसके ऊपर अटैक करने लगती हैं। बात करते हैं एक्वेरियम का वाटर कैसा होना चाहिए और इसका पीएच वैल्यू और टेम्परेचर कितना होना चाहिए। तो दोस्तों आपको पता होगा ये फ्रेश वाटर की मछली है, इसलिए आप अपने एक्वेरियम का पानी जितना क्लीन एंड क्लियर रख सकें उतना अच्छा है। दोस्तों अगर आप इस फिश को कम्युनिटी टैंक में रख रहे हैं तो आप ध्यान दें कि आप पावर फिल्टर का यूज़ बिल्कुल ना करें। आप सम फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, आप टॉप फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, आप कैनिस्टर फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, अगर आप इसको सिंगल रख रहे हैं तो उस केस में आप पावर फिल्टर का यूज़ ज़रूर कर सकते हैं। अब बात रही टेम्परेचर की। दोस्तों इसको 23 डिग्री से लेकर 28 डिग्री के बीच में आप इसको टेम्परेचर में आप ईजिली रख सकते हैं और जो पीएच लेवल होता है वो 7 to 8 इसके बीच आसानी से आप रख सकते हैं। कम ज़्यादा पीएच वैल्यू अगर जो होती है तो आप तुरंत एक्वेरियम का 20 to 30% पानी चेंज कीजिए, जिससे बाद में ये मेंटेन हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं इनके डिसीज़ के बारे में। तो इनमें फंगल इन्फेक्शन और वाइट स्पॉट कॉमन है, तो जब भी ऐसी बीमारी हो तो आप एंटी फंगल डाल के और 28 डिग्री हीटर सेट करके इसको ठीक कर सकते हैं। दोस्तों आप एक चीज़ का और ध्यान रखें, आप जैसे महीने भर में आपको मार्केट में एंटीबायोटिक मछलियों की मिल जाएगी। आप किसी भी शॉप में जाएंगे और पूछ लेंगे कि मछलियों की एंटीबायोटिक दे दीजिए तो वो दे देते हैं। उसको आप ज़रूर ऐड कर दें महीने में कम से कम 1 से 2 बार। इससे क्या होता है कि जो भी इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं सबसे अच्छा फूड कौन सा माना गया है short body flowerhorn के लिए। तो आप इसको ऑप्टिमम और टेट्राबेट दोनों दे सकते हैं, दोनों को मिक्स करके आप एक्वेरियम में डाल दें। जैसे आप मेरे एक्वेरियम में देख रहे हैं कि कितनी अच्छे से फीड कर रही है। हाँ, मार्केट में बहुत सारे आपको ब्रांडेड फूड मिल जाएंगे, जैसे Humpy head flowerhorn fish food मिल जाएगा और जो अदर ब्रांडेड फूड हैं उनको भी आप दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप ये ध्यान रखें वो लॉन्ग बॉडी flowerhorn के लिए होते हैं, ना कि short body flowerhorn के लिए। इनके लिए टेट्राबिट ऑप्टिमम सफिशियंट होता है। हाँ, आप हफ्ते में एक आध दो बार आप श्रिम्प और ब्लड वॉर्म्स वगैरह ऐसा दे सकते हैं। दोस्तों ये लाइव फीड भी लेती हैं, लेकिन मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप लाइव फीड कभी ना दें, क्योंकि जिस फिश को आप दे रहे हैं तो आपको पता नहीं है कि वो फिश बीमार है या नहीं है, और बहुत सारे पैरासाइट उसके बॉडी में होते हैं जो कि जाके फिर इसकी बॉडी में चले जाते हैं और इसकी डेथ हो जाती है। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि आप पैलेट फूड्स और ड्राई श्रिम्प्स वगैरह इसको आप दें, आप कभी लाइव फूड वगैरह ना दें। दोस्तों अब बात करता हूँ किन किन मछलियों को flowerhorn के साथ बिल्कुल नहीं रखना चाहिए। तो आप कभी भी गोल्ड वेराइटी, कॉर्फ वेराइटी और जो छोटी टेट्रा वगैरह होती हैं इनको कभी भी आप short body flowerhorn के साथ बिल्कुल ना रखें। और हाँ, अगर आप जो कभी धोखे से रख दिए, गप्पी फ़िश हो गई या कि मौली फ़िश हो गई, तो विद इन 10 सेकंड वो इसके पेट के अंदर दिखेंगी, इतनी गारंटी है। इसलिए कभी भी आप इन मछलियों को इनके साथ ना रखें। जितनी आपकी सेसिल फ्रेम से बिलोंग करने वाली मछलियाँ होती हैं उनको ही आप रखें, दूसरी को मत रखें। तो आप प्राइस की बात कर लेते हैं तो आपको मार्केट में 200 से 300 के बीच ईजिली अवेलेबल हो जाएंगे। दोस्तों ये मैं MP UP की बात कर रहा हूँ, मैं कोलकाता और चेन्नई वगैरह की बात नहीं कर रहा हूँ, वहाँ ये काफ़ी सस्ती मिल जाती हैं। दोस्तों इसी के साथ वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।